दोस्तों, आज हम इस वीडियो के माध्यम से जानेंगे कि कैसे हम अपने सबकॉन्शियस माइंड का इस्तेमाल करके अपनी लाइफ में जो चाहे वो पा सकते हैं। दोस्तों, आपको वेल्थ और सक्सेस चाहिए हो या आपको एक अच्छा लाइफ पार्टनर चाहिए हो या आपको किसी बीमारी से मुक्त होना है। हेलो दोस्तों, 1M summary चैनल में आपका फिर से स्वागत है। आज हम एक ऐसी किताब के बारे में बात करेंगे जिसने कई हजारों लोगों की ज़िंदगी को बदल कर रख दिया। इस किताब का नाम है The Power Of Your Subconscious Mind. तो आइए शुरू करते हैं। तो आप अपने सबकॉन्शियस माइंड का यूज़ करके आपको जो कुछ भी चाहिए वो आप पा सकते हैं। जैसे एक आइस बर्फ का 10% हिस्सा पानी के ऊपर होता है और हमें दिखता है और 90% हिस्सा सब पानी के नीचे होता है और हमें नहीं दिखता है। ठीक वैसे ही दोस्तों, हमारे माइंड का 10% हिस्सा हमारा कॉन्शियस माइंड होता है। दोस्तों, हमारा कॉन्शियस माइंड वो होता है जिससे हम सोचते हैं, आर्ग्यूमेंट करते हैं, लाइफ के डिसीजन लेते हैं और ये तब तक काम करता है जब तक कि हम जागते रहते हैं। और 90% हिस्सा हमारा सबकॉन्शियस माइंड होता है। हमारा सबकॉन्शियस माइंड इमोशंस और थॉट्स का स्टोरेज सेंटर होता है। दोस्तों, ये बॉडी के वाइटल फंक्शंस को कंट्रोल करता है, जैसे कि हमारा हार्ट, किडनी, लीवर, इन सबको। दोस्तों, हमारा सबकॉन्शियस माइंड टाइमलेस और स्पेसलेस होता है और इसका कनेक्शन यूनिवर्स के साथ होता है। जैसे हमारे विचार और इमोशंस होते हैं वैसे ही हमारी लाइफ को बना देता है। दोस्तों, ये थॉट्स और इमोशंस हमारे सबकॉन्शियस माइंड में कॉन्शियस माइंड से होकर ही जाते हैं। दोस्तों, जो भी आप कॉन्शियस माइंड में रिपीट करते हैं या आप सोचते रहते हैं, वहीं आपका सबकॉन्शियस माइंड ले लेता है। ये आपसे आर्गू नहीं करता, वो आपको वैसा ही बना देता है जैसे आप सोचते हैं। दोस्तों, मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर समझता हूँ। जैसे एक घोड़ा और घुड़सवार। दोस्तों, सारा पावर घोड़े में होता है लेकिन उसे कंट्रोल करता है घुड़सवार। ठीक वैसे ही हमारे सबकॉन्शियस माइंड में सारा पावर होता है लेकिन उसे कंट्रोल करता है हमारा कॉन्शियस माइंड, जिससे आप सोचते हैं। दोस्तों, चलिए जानते हैं कि कैसे आप अपने सबकॉन्शियस माइंड को इस्तेमाल करके लाइफ में जो चाहिए वो आर्काइव कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए सबसे पहले आपको जो भी लाइफ में चाहिए वो आपको क्लियरली पता होना चाहिए। मैं आपको एक एग्जाम्पल देकर समझाता हूँ। आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने हैं या आपको कोई बिजनेस सेटअप करना है या आपको किसी बीमारी से छुटकारा चाहिए। अब आपके कॉन्शियस माइंड को ये क्लियर है कि आपको क्या चाहिए, तो ये बात आपको अपने सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचानी है। दोस्तों, उसके लिए लेखक josephmurphy जी ने दिए हुए कुछ रूल्स को फॉलो करके आप अपनी बातों को अपने सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंचा सकते हैं। दोस्तों, आपको जो भी चाहिए उसे किसी पेपर पर लिख लीजिए और रोज सुबह उठने के बाद और सोने से पहले आपको उसे रिपीट करना है, यानी कि खुद से बोलना है। इसे वेस्टर्न वर्ड में अफर्मेशन भी कहा जाता है। रोज सुबह उठने के बाद पहले के आधे घंटे हमारा कॉन्शियस माइंड इनएक्टिव होता है, यानी कि हमारे दिमाग में जो फालतू की बातें जो चल रही होती है वो मिनिमम होती हैं। और इस समय अगर आप किसी चीज़ को बार बार रिपीट कर दे तो वह बात हमारे सबकॉन्शियस माइंड तक पहुंच जाती है। वहीं रात को सोने से पहले जब आप आधी नींद के स्टेटस पे होते हैं तब आपका कॉन्शियस माइंड इनएक्टिव हो जाता है और तब आप किसी चीज़ के बारे में हल्के से सोने से पहले रिपीट करते हैं तो वह बात आपके सबकॉन्शियस माइंड तक चली जाती है।
दोस्तों, दूसरा आपको इमेजिनेशन का प्रयोग करना है, यानी कि जो कुछ भी आपको अपने ज़िंदगी में चाहिए उसे इमेजिन कीजिए, एक टीवी फिल्म की तरह। दोस्तों, अगर आपको बिजनेस सेटअप करना है तो आप इमेजिन कीजिए कि आपका बिजनेस सेटअप हो चुका है और आपकी क्लाइंट्स के साथ डीलिंग हो रही है और आपको अवार्ड्स मिल रहे हैं। अगर आपको एग्जाम में अच्छे मार्क्स लाने हैं तो आप इमेजिन कीजिए कि आपने एग्जाम क्लियर कर लिया है और आप अपने जॉब्स में ड्यूटी कर रहे हैं। दोस्तों, एक बार ये बातें आपके सबकॉन्शियस माइंड में चली गई तो आपका सबकॉन्शियस माइंड नेचर के साथ कनेक्ट करके आपकी सिचुएशंस ऐसी बना देगा कि आप उस चीज़ को 100% अचीव कर लेंगे। दोस्तों, इसके लिए आपको कुछ बातों का ध्यान रखना है। आपको दूसरों से जलना नहीं है। आपको नेगेटिव विचार दिमाग में नहीं लाने है। आपको ये कभी भी नहीं सोचना है कि मुझसे ये कभी भी नहीं हो सकता, मैं यह एफर्ट नहीं करता। उसके बजाय आपको ये सोचना है कि मैं एक दिन ये ज़रूर खरीद लूँगा। दोस्तों, आपको आपके एबिलिटी पर बिल्कुल भी डाउट नहीं होना चाहिए और आपको हमेशा पॉजिटिव रहना है। अगर आपके दिमाग में जरा सा भी डाउट या नेगेटिविटी आई तो आपके सबकॉन्शियस माइंड को गलत सिग्नल जाएगा और वो ये चीज़ें एग्जीक्यूट नहीं करेगा। दोस्तों, अब आइए अब समझते हैं कि इस ट्रिक को कैसे डिफरेंस फील्ड में अप्लाई किया जाता है। पावर ऑफ हीलिंग। दोस्तों, लेखक josephmurphy के फादर ट्यूबरक्लोसिस के मरीज थे और उनकी लंग्स डैमेज हो चुकी थीं। डॉक्टर्स भी उनकी हेल्थ को इम्प्रूव करने में नाकामयाब हुए। तब उसके बाद लेखक josephmurphy जी ने अपने फादर को एक क्रॉस दिया और कहा कि ये बहुत ही होली क्रॉस है, क्योंकि ये उस ब्रिस्ट का है जिसने 150 साल मेडिटेशन किया है। और ये सुन के उनके फादर ने उस क्रॉस को अपने सीने से लगाया और यह सोच करके वो सो गए कि इसमें होलिस पावर्स है और ये उनकी बीमारी को ठीक कर देगा। दोस्तों, उसके कुछ दिनों के बाद उनकी हेल्थ सुधर गई और डॉक्टर्स भी ये बात सुनकर अचंभित हो गए। बाद में josephmurphy जी ने बताया कि ये क्रॉस किसी ब्रिस्ट का नहीं है, बल्कि उसने नेबरहुड से किसी दुकान से खरीद लिया था। लेकिन उनके फादर्स इसीलिए ठीक हुए क्योंकि उनको लगा कि इसमें होली पावर्स है और उन्होंने अपने सबकॉन्शियस माइंड को ये सिग्नल दिया था कि इसमें होली पावर्स है और वो अब ठीक हो जाएंगे। और जोसेफ जी के फादर सबकॉन्शियस माइंड के हीलिंग पावर्स से वो ठीक हो गए। दोस्तों, आपने कई बार सुना होगा कि किसी मंदिर में किसी की आंखें आ गई या किसी का कैंसर ठीक हो गया। इन सभी चीज़ों के पीछे का साइंस है आपके सबकॉन्शियस माइंड का पावर ऑफ हीलिंग। दोस्तों, इन सभी केसेस में पेशेंट्स को अटूट विश्वास होता है किसी अननोन पावर पर और इस विश्वास को अपने माइंड में रखकर वो कंटिन्यूली प्रेयर करते रहते हैं और इस प्रेयर के माध्यम से उनके सबकॉन्शियस माइंड को ये सिग्नल जाता है और उनका सबकॉन्शियस माइंड हीलिंग पावर्स को यूज़ करके उनको हील कर देता है, यानी कि ठीक कर देता है। Success and wealth. दोस्तों, शालिनी एक ड्रग स्टोर में काम करती थी, लेकिन उसका सपना एक ड्रग स्टोर का ऑनर बनाने का था। उसने इस बुक के ऑथर को एक दिन बताया कि वो चाहती तो है एक ड्रग स्टोर का ओनर बनना, लेकिन वो जानती है कि वो ये अफोर्ड नहीं कर सकती क्योंकि इसके लिए उसे बहुत ज़्यादा पैसों की ज़रूरत होगी। ऑथर ने उसे सजेस्ट किया कि वो जो भी चाहती है उसे कहीं पर लिख ले और डेली सुबह उठकर उसे रिपीट करे, साथ ही पावर ऑफ इमेजिनेशन का इस्तेमाल करे। उसके बाद शालिनी रोज सुबह उठने के बाद ड्रग स्टोर को इमेजिन करने लगी। वो ये इमेजिन करने लगी कि वो कैसे लोगों को दवाएं दे रही है और लोग उसके दवाएं लेकर ठीक हो रहे हैं और उसे अप्रिशिएट कर रहे हैं। दोस्तों, उसके कुछ दिनों के बाद वो ड्रग स्टोर बंद हो गया जहां शालिनी काम कर रही थी और उसके वजह से शालिनी को ड्रग मार्केटिंग का काम लेना पड़ा।
दोस्तों, ड्रग मार्केटिंग के लिए वो एक दिन एक स्टोर पर पहुंची। उसका ऑनर बहुत ही बूढ़ा हो गया था और उसके कोई भी रिश्तेदार नहीं थे। शालिनी के डेडिकेशन को देखकर उस बूढ़े आदमी ने शालिनी को कम दामों में अपना स्टोर देने के लिए रेडी हो गया। इस प्रोमिस से कि वो पूरी मेहनत से काम करेगी और शालिनी इस प्रोमिस को मान गई और शालिनी उस स्टोर की ऑनर बन गई। दोस्तों, शालिनी की तरह आप भी अपने सबकॉन्शियस माइंड को सही सिग्नल दे और पावर ऑफ इमेजिनेशन का सही से इस्तेमाल करें तो आप भी अपने लाइफ में जो भी चाहे वो हासिल कर सकते हैं। रिलेशंस और शादी। दोस्तों, कई लोगों की यह प्रॉब्लम होती है कि उनकी अपने पार्टनर्स के साथ रिलेशंस अच्छी नहीं है और उनका हमेशा झगड़ा होता रहता है। दोस्तों, सबसे पहले हमें ये समझना चाहिए कि रिलेशंस और शादी हमें स्पिरिचुअल कनेक्शन बनाने के लिए करना चाहिए। दोस्तों, आपका और आपके पार्टनर के बीच हार्ट का कनेक्शन होना चाहिए। कभी भी हमें पैसे या ईगो सेटिस्फाई करने के लिए शादी नहीं करना चाहिए। दोस्तों, अच्छा पार्टनर पाने के लिए सबसे पहले आपको अपने ऊपर से डाउट करना बंद कर दीजिए और आपको जैसा पार्टनर चाहिए उसकी क्वालिटी एक पेपर पे लिख लीजिए। लिखने के बाद रोज सुबह उठने के बाद और सोने से पहले इसको रिपीट कीजिए और उसके साथ इमेजिन करें कि आपको वैसा पार्टनर मिल चुका है जैसा आपको चाहिए। आपकी जो डिमांड है वो लव, पीस और इमोशंस की होनी चाहिए, ना कि पैसा, पावर और लस्ट की। दोस्तों, अगर आप ऑलरेडी रिलेशंस और मैरिज में हैं और अगर आपकी रिलेशंस अच्छे से नहीं चल रहे हैं तो आपको ध्यान रखना है कि आपको अपने पार्टनर के बारे में नेगेटिव नहीं सोचना है और आपको हमेशा पॉजिटिव इमेजिन करना है। दोस्तों, रोज सुबह उठने के बाद आपको प्रेयर करना है कि आप दोनों के बीच रिलेशंस अच्छे हो और आपको आप दोनों के बीच में कभी भी डिवोर्स की बात नहीं सोचनी है। दोस्तों, आपको आपके अवचेतन मन सबकॉन्शियस माइंड को ये सिग्नल देना है कि ऑल इज़ वेल. अगर वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दो और चैनल को सब्सक्राइब कर लो। थैंक्स.